हेलो गाईज, वेलकम टू देव भूमी करियर पॉइंट तो देखे फ्रेंट जो हमारे टॉप 5000 जी एस वाली सीरी चल लेती उसका आज पार्ट 42 है इसमें भी आज इंक्लूट के गए है कुछ महत्तो पूंड जी एस के कोईश्चन सामान अध्धन के कोईश्चन या पर आप क्योंकि जैसे फिजिकल कंप्लीट होगा उसके जल्दी एक-दो माहा के अंतरगत क्या हो जाएगा आपका रिटेन हो जाएगा तो आपको काफी तैयारी करने का आप जरूरत है और काफी अच्छी गोल्टन अपॉर्चुनिटी आपके पास कि इसमें आप सेलेक्ट हो आते हैं और जिनके पूछे जाने की प्रबाबिलीटी ज्यादा होती है किसी इक्जाम में तो फ्रेंस आज का वीडियो भी यहां पर रखा गया है इसमें भी मिलेंगे आपको मोस्ट टॉप जीके के कोशन तो वीडियो सुरू से अंतर तक जरूर देखेगा और वीडियो म एक दर्द निवारक दवा है ठीक है फ्रेंस जो की प्राप्तों होती है पेल की छाल से ठीक है ध्यान दखेंगे इसको इसे लिके असीड भी बोलते हैं और यह छोटे मोटे जो दर्द होते हैं, दर्द निवारक के रूपमे यूज किया जाता है ठीक है, next question ने दिकिए सु टेस्टोरन हार्मोन होता है यह गर्भा से महिला के वहां से स्रावित होता है टेस्टोरन की मैं बात करूँ इसका स्रावन होता है अंडा से पुरुष से ठीक है थायरोक्सिन की मैं बात करूँ थायरोक्सिन का स्राव होता है थायराइड ग्रंती से और इंसुलिन की मैं अगर कोशिन है इसमें देखे वह इस्तान जहां प्राक असोक ब्रामी लिपी का पता चलता है तो कौन सा इस्तान है ठीक है तो इसका सही आंसर है मास्की तो मास्की से ब्रामी लिपी के बारे में पता चलता है ठीक है और दक्षित भारत में है यह मास्की मास्की अभिलेग यहां प के मध्यकालिन भारत के मुगल सासक वस्तुतह थे तो जो मुगल सासक थे वो क्या थी मतलब उनकी जो वन्स था क्या था हो एक इसाब से ठीक है तो यह थे चगदाई तुर्ग option C is the right answer दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संसमरन लिखे थे तो संसमरन का मतलब होता है कि अपने जितने भी घटना है जितने भी यादगार मोमेंट है उनको लिखना तो यह था फिरोज तुगलग option D is the right answer अबबाब क्या था तो अबबाब क्या था अबबाब था उस समय काल में कौन सा मापक प्रियोग में लाया जाता था तो दिल्ली सल्तन दगर आपने deeply पढ़ा है इसको तो आप समच जाएंगे इसका answer होगा option C मसाहत ठीक है मसाहत को लाया जाता था भूमी मापन next question friends महाराना सांगा ने इब्राहम लोधी को किस युद्ध में परास्त किया था तो देखे महाराना सांगा और इब्राहम लोधी के बीच 1518 में हुआ था खतोली का युद्ध ठीक है तो ये इसका answer होगा option A ये 1518 में हुआ था खतोली का युद्ध ध्यान लखेंगे अगर आजाद हिंद फोंच के अधिकारियों ने लाल किले में चल रही मुकदमे में उनके पक्षे में निम्नलिकित में से किस ने वकालत की थी तो पक्षे में जो आजाद हिंद के अधिकारी थे उनके पक्षे में वकालत करने वाले ब्यक्ती थे option D इसमें सही आंसर होगा सर टी सबसे पहले कौन सा हुआ था उसके बाद कौन सा हुआ था ठीक है तो सबसे पहले हुआ था लखनाव समझोता डिसंबर 1916 में ठीक है उसके बाद मैं बोलू गाधी इर्विन समझोता हुआ पांच मार्च 1931 को उसके बाद पूना पैक्ट हुआ था धिम्रा अंबिटकर जी थे इसमें गांधी के साथ और ये पूना पैक्ट हुआ था 24 सितंबर 1932 को इसके बाद सविनय अवग्या अंदुरन के अंतिम रूप से वापसी हुई थी एक अगस्त 1933 को तो इसका आंसर था किसने किया था इसके अध्यक्ष थे स्वामी सहजानन्द स्वरस्वती ठीक है 1936 में इसकी सभा हुई थी सबसे पहली जो अधिवेशन बोल सकते हम ये अधिवेशन 11 अप्रेल 1936 को हुआ था और ये लखनाव में हुआ था इसका आंसर हुजाएगा ओप्शन C लखनाव निम्नलिकित में से किसने बंगाल के विवाजन जो 1905 में हुआ था के विरोध में आंदोलन का नित्र तो क्या था तो इसका आंसर होना चीए ओप्शन A सुरेंद्र नात बनर जी ठीक है ओप्शन A होगा इसका अगला देके वह कौन थे जिनोंने अनुसिलन समिती की आत में की थी किसने वारिंद्र घोष और भुपेंद्र धत्त ने तो इसमें भुपेंद्र धत्त तो दिया नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा वारिंद्र घोष ऑप्शन B is the right answer नेक से देखें निम्नलिकित में से कौन से हिमाले के तरों वलित परवत नवीन मोरदार परवत के साक्षक आ जा सकते हैं तो कहने का मदब जो हिमाले आपको पता है सबसे नवीन वलित परवत है हिमाले तो इसके जो प्रूफ है वो क्या-क्या है इसमें जो options के according दिये गए अगला question है भारत की निम्नलिकित फसनों पर वीचार करना है अपने ठीक है और विचार क्या करना है जितनी भी फसले दी गए हैं उपरोक्त मैंसे कौन से दलहन पर वीचार करना है चारा और हरी खात के रूप में प्रियोग होता है लोबिया मूंग अरहर इन तीनों मैंसे आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सी फसल है जिने हम दलहन के रूज में भी यूज करते हैं चारे के रूप में भी यूज करते हैं और हरी खात के रूप में भी यूज करते हैं तो इ भारत के प्रथम तीन सरवाधिक गन्ना उतपादक राज्य कौन-कौन से हैं तो इसका सही आंसर हो जागा सब सरवाधिक गन्ना कहां पर होता है यह मैंने आपको प्रीवेस कोश्य ने दीए भारत का कौन सा राज्य सरवाधिक अभर्थ उतपादन करता है तो अभर्थ एक कुछा लग पतार ते है यह एक इलेक्टरॉनिक उपकरणों में यूज क्याजाता है और भारत का अभरत उतपादन में विश्वा में प्रथम इस्तान है और भारत के राज् मुझे भी अभी तक याद है ठीक है देखें महादीप कैसे विवर्तनिक किरिया के द्वारा अलग होए थे ठीक है यह तो विवर्तनिक जिसको हम बोलते हैं प्लेट विवर्तकनी सिद्धान्त भी बोल जाते है इसको तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन भी विवर्तनिक किरिया से ठीक है ओप्शन बी होगा इसका निमनलिकित में से कौन सा सौर मंडल का भाग नहीं है तो सौर मंडल का भाग नहीं होगा इसमें निहारी का बांकि सभी सौर मंडल के भाग है छुदर ग्रह धोमकेतू ठीक है निहारी का इसका अंसर होग ठीक है तो अफरीका में इस्तित है यहां पे सबसे बढ़े हीरे की खान है ध्यान लखेंगे ठीक है तो इसका आंसर जेगा ओप्शन B भारत की संचित नीधी से नीधी निकालने के लिए निम्नलिकित में से किसका अनुमोधन अनिवार है तो भारत की संचित नीधी है वहां से हम कुछ बजट या पैसे निकालना चाहें तो किसकी यहां पे अनुमती जरूरी है बिना इसके अनुमती के बिना इसके प्रोटोकॉ वोलके यहां पर से पैसा नहीं निकल सकता तो यह इसका आंसर हो जाना चाहिए, option B भारत की संसद, जब भारत की संसद मन्जूर करेगी तब भारत की संचत निदी से क्या हो सकता है, पैसा निकल सकता है, ठीक है, किसी प्रोजेक्ट के लिए, किसी भी कारे के लिए, next से देख है, तो कहने का मतलब विधान सभा में सभी जो मेंबर से उन्होंने सहमति दे दी, तो फाइनल जो उसमें हस्ताक्चर होंगे, वो राजयपाल के होते हैं, राजयपाल जब संस्तुति देगा, तब धनु विध्यक उन्हों स्तापित होगा, ठीक है, ध्यान लगेंगे, अग वो एशया का भी सबसे बड़ा बैंक है, और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है, कौन है, वो रजनीष कुमार है, ठीक है, ध्यान लखेंगे, पूछ लिया जाता है कभी-कभी, अगला देखें, एक उच्छे न्यायले का न्यायदीस अपना त्याग पत्र किसे संबोध अधित करता है, तो आप उन्हें पड़ा होगा उच्छे न्यायले के बारिमागर ध्यान से, तो उच्छे न्यायले का जो भी न्यायदीस होता है, उसको सपती भी दिलाता है, कौन? मुख्य न्यायदीस, ठीक है, ध्यान लखेंगे, और जो मैं बोलो जो वहाँ पर मुख् उंदेल खंड वाला पार्ट अलग कर दिया जाए और जो हमारे उत्राखंड को इस परस करते हैं वह उत्तरी पार्ट को भी अलग कर दिया जाए ठीक है तो चार भागों में बांटने की अभी जो है एक प्रस्ताव रखा गया था उतर प्रदेश में यह पारित हुआ था वीडियो दीती जो अगर आप ध्यान से देखेंगे वहां पर मिल जाएगा ब्लॉघ संदर पर छो पंचयप समीती होथी होती है वह प्रसाशनिक प्राधी करण में टीक है श्यूंकि जतने बीम पनचयप के सुबरल है यह से बनते हो यहीं से सभी चीजह पास होती है कσι बी पार्ट 42 कवर किया देखे सामने ग्यान में आपको हमेशा बोलता हूँ 40 नंबर का पोर्टसन रखा गया है उत्राखन के समूगों को एकजाम में तो काफी महतोपों होते हैं यह वीडियो तो इन वीडियो को आप बिल्कुल मिसना कीजिए ठीक है देखे कोई प्रेसन अगर गलत हुआगा तो कमेंट बॉक्स में प्लीज कमेंट कीजिएगा ताकि मैं अगली वीडियो में या अगले पार्ट में इसका करेक्शन कर सबूँ सो फ्रेंट्स थैंक्यू फॉर रॉचिंग फ्लीज डू लाइग एड़ सेर अच्छे से अपनी तयार कीजिए अपना ध्यान भी लखिए मिलेंगे आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम